उसने वैज्ञानिकों को चोगा दिया, ऐसे में अगर चांद के दक्षनी कर दिया। इन सभी सवालों के सटीक जवाब जानने के लिए बने रहे वीडियो के अंध तक। आज के इस वीडियो में हम आपको सही और सटीक जानकारियां देने वाले हैं। उसने बताया था कि अभी चंद्रयान 3 को सुला दिया गया है और जैसे ही 22 सितंबर होगी उसे दिन चंद्रयान 3 के विक्रम को जगाने का प्रयास किया जाएगा। लेकिन जिस दिन का करोड भारतिये बेसबरी से इंतजार कर रहे थे वह दिन बीथ चुका है। इस रो के वैज्यानिकों ने चंद्रयान 3 के विक्रम लैंडर को रेडियो सिग्नल भेजना शुडू कर दिया है दोस्तों। करोड भारतिये 22 सितंबर के दिन का बेसबरी से इंतजार कर रहे थे। क्योंकि 22 सितंबर भारत वासियों के लिए बहुत ही खास होने वाला था। वैज्यानिकों ने 4 सितंबर के दिन प्रज्यान रोवर और विक्रम लेंडर को स्लीप मोड में डाला था और वैज्यानिकों ने बताया कि अब चंद के दक्षणी ध्रूव पर 14 दिनों तक रात रहेगी, इसलिए 22 सितंबर के दिन फिर से चंद्रयान के प्रज्यान रोवर औ और विक्रम लेंडर को जगाया जाएगा। चंद्रयान 3 का प्रमुख मकसद चांद की सतह पर सौफ्ट लेंडिंग करना था। और उसके बाद 14 दिनों तक चांद की सतह पर जानकारियां इकठा करके वैज्ञानिकों तक भेजना था। लेकिन आपको बता दें कि चंद्रयान 3 के प्रज्ञान रोवर ने मात्र 10 दिनों तक ही चांद पर एक्सपेरिमेंट किया था। और विक्रम लेंडर ने लगभग 12 दिनों तक चांद की सतह पर एक जगह खड़े होकर चांद की धरती का तापमान, प्लाज्मा, रिडियेशन और भू कंप के बारे में जानकारियां इकठा करके वैज्ञानिकों तक भीजी थी। केवल दस दिनों के एक्सपेरिमेंट में ही चांद पर धेर सारे तत्वों की खोज कर ली थी, जिनमें ऑक्सीजन और सल्फर समेत कैल्शियम, आयरन, टाइटीनियम, मैंगनीज और सिलिकॉन। जैसे अन्य तत्व मौजूद थे, प्रग्यान रोवर ने चांद की सतह पर सल्फर की खोज की, और इसलिए चांद की सतह पर सल्फर की खोज करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया, चांद पर पानी की खोज करना था। लगभग 805 मीटर की दूरी पर उपस्थित है, लेकिन इससे कम से कम 500 मीटर तक की दूरी पर जाकर रिसर्च करना था। और अब चंद्रयान 3 जाक चुका है। आप वह जो जानकारी वैज्ञानिकों को देगा, उसे वैज्ञानिक हम लोगों को कल सुभह अपडेट देंगे। तो देखते हैं, चंद्रयान 3 में इन 14 दिन की भयंकर रात में क्या कैप्चर किया है। और अब चांद पर चंद्रयान 3 कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट करने वाला है, जिसे देखकर बाकी देश बौखला से जाएंगे। वह कौन से एक्सपेरिमेंट है, वह आपको सुभह वाली वीडियो में देखने को मिलेंगे। तक आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जाएंगे।